Hello friends, kitchen queen channel में आपका स्वागत है। आज हम लोग बनाने जा रहे हैं देसी घर का शुद्ध घी। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना चाहिए। पहले हम लोग छाली ले लेते हैं, उसे जमा देते हैं। उसमें ढेर सारा हम लोग दो तीन चम्मच डाल देते हैं दही, जिसके कारण बहुत ही अच्छा छाली का हो जाता है तैयार। उसे ऊपर नीचे नीचे ऊपर करके जितना घर का दूध आता है उसे छाली निकाल निकाल के हम लोग कर लेते हैं तैयार। उसके बाद जब उसको बनाने का टाइम आता है तो एक शीशी ले ले अच्छा सा, उसमें हम लोग सब छाली को अच्छा से मथ करके इसमें भर दे रहे हैं और इसको अच्छा से मिलाइए। इसमें हल्का सा सुसुम पानी ज़रूर डाल दीजिए और नीचे ऊपर करते जाइए पंद्रह मिनट तक। अच्छा से मिलाते जाना है खूब। पंद्रह मिनट तक सुसुम पानी से निकलेगा, क्योंकि ठंड का समय है, ये ज़्यादा नहीं निकल पाता, इसलिए हल्का सा सुसुम पानी डालें, जिसके कारण हमारा बहुत ही अच्छा मक्खन तैयार हो जाएगा। इस तरह से हिलाने डुलाने से देखिए, ये घर का गाय का दूध से ही मक्खन निकलता है, हम लोग बाहर का दूध यूज़ नहीं करते हैं। अब दिखाते हैं आपको मक्खन बन के रेडी हो जाएगा। ज़्यादा अगर घी निकालना चाहते हैं तो ज़्यादा ही छाली जमा करें तो बहुत अच्छा घर का हो जाएगा शुद्ध घी मक्खन। आप इसे ब्रेड के साथ, रोटी साथ, पराठा साथ, किसी के साथ भी खाएंगे तो बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगेगा खाने में। ये देखिए हमारा मक्खन अच्छा निकल रहा है। को पानी में डाल के दिखाते हैं। अगर ऊपर आ गया मक्खन तो समझिए हमारा मक्खन रेडी हो गया है। ठंडा पानी में ये तैरने लगेगा। मक्खन जब भी निकालें तो सुसुम में निकालें और फिर ठंडा पानी में इसे डाल दें, जिसके कारण सारे मक्खन हमारे ऊपर होकर छला जाएंगे। घर का हेल्दी और टेस्टी मक्खन है ये। आप इसमें चीनी डाल के भी खा सकते हैं, हल्का नमक डाल के भी खा सकते हैं। मन चाहा आकार देके इसे बनाएं। देखिए इस तरह से गोला तैयार हो गया, पानी में तैर रहा है, इसका मतलब हंड्रेड परसेंट ये मक्खन तैयार हो चुका है। इसे घर का प्योर शुद्ध घी भी हम निकालते हुए आपको दिखाएंगे। ये देखिए हम इसमें डाल दे रहे हैं कढ़ाई में। घर का शुद्ध घी तैयार हो जाएगा। तेज़ आंच करके बनाना चाहेंगे तो दस मिनट में तैयार, अगर धीमा आंच में बनाना चाहेंगे तो तुरंत ही ये थोड़ा समय लगेगा। इसे हल्का सा ऊपर नीचे करके चला दें। गोल्डन हल्का ब्राउन कर दे। बीच बीच में हल्का पानी का छींटा डाले से हमारे घी बिल्कुल दानेदार तैयार होता है, बिल्कुल बाजार जैसा। हमेशा पानी का छींटा मारते रहें, दो तीन बार मारेंगे तो दानेदार घी बन के रेडी हो जाएगा। इसे जिस कलर में होता है ना, डार्क ब्राउन करना चाहते हैं, डीप गोल्डन बनाना चाहते हैं, जितना ज़्यादा इसे जलाएंगे उतना ही खूबसूरत कलर आएगा। अब हम लोग का घी तैयार हो गया, हम आपको छान के भी दिखा रहे हैं। इसे गर्मा गर्म चावल साथ भी खा सकते हैं, हम लोग ब्रेड में भी लगा के खाते हैं, बहुत ही कुरकुरा टेस्टी आता है इसका स्वाद। घर का घी है तो किसी की चीज़ के दाल के साथ खा लें, थोड़ा खिचड़ी के साथ खा लें, किसी की चीज़ के साथ आप खाएं। घी जब ठंडा हो जाए तो उसे इस तरह से शीशी में भर दें, क्योंकि इसका खुशबू भी अच्छा से रहेगा, तैयार रहेगा अंदर, नहीं तो थोड़ा सा घी का खुशबू निकल जाता है। ये देखिए हमारा घर का घी, देसी घी बनकर रेडी हो चुका है।
गर्मी इसलिए इसका इस तरह का कलर है, ठंडा होने पर बहुत ही खूबसूरत कलर आता है इसका, ब्राउन जैसा। जब चाहें तो आप घर में देसी घी, शुद्ध मक्खन आप घर में ही तैयार कर सकते हैं। बशर्ते घर का गाय का दूध ही लें, बाज़ार का दूध का नहीं बनेगा। ठंड के मौसम में बहुत सारा डाल के आप कटोरा में रख के तेरी तैयार कर सकते हैं। कटोरा में छाली को जमा करते जाइएगा और उसे निकालिएगा, परिवार के साथ बैठ के एंजॉय करें। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें।